नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi फ्रेंड्स और मैं आपका स्वागत करता हूं। ये फोर्टीन्थ वीडियो है Laxmikanth की sixth edition की किताब का। यहाँ पे हम लोग शुरू कर रहे हैं दोस्तों Citizenship. सबसे पहले तो दोस्तों देखिए, Citizenship एक ऐसा टॉपिक है पूरे Laxmikanth में जिसको जब मैंने पढ़ाई की खुद कभी पढ़ना नहीं चाहा। इसके जब शुरू शुरू में मैंने इसको पढ़ना शुरू किया था, इसके जो प्रोविजंस थे मुझे बहुत कंफ्यूज करते थे, काफी प्रॉब्लम हुई मुझे Citizenship को समझने में। और इनफैक्ट जब मैंने Citizenship को समझा भी तो बाद में उसकी एग्जाम में कुछ यूटिलिटी हुई नहीं। अभी के लिए जो recently Citizenship Amendment Act pass हुआ है वो आपके एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो Laxmikanth की किताब में जो भी Citizenship का टेक्स्ट दे रखा है उसको मैं पहले आपको समझाऊंगा, सारे प्रोविजंस को समझाऊंगा। हालांकि इसकी यूटिलिटी तो ज्यादा नहीं लगती मुझे, बट फिर भी अब चूंकि पूरी Laxmikanth कंप्लीट कर रहे हैं तो कोई भी चीज हम लोग छोड़ नहीं सकते, इसलिए ये आपको समझाऊंगा दोस्तों। तीन चार वीडियोस में कोशिश करूंगा कि मैं इसको खत्म कर दूं। उसके साथ साथ वही हर बार की बात, देखिए अब ये sixth edition की किताब है, यहाँ पे मैं जो भी आपको प्रोविजन समझाने वाला हूं दोस्तों Citizenship के, उनको बस मैं लिख के समझाऊंगा। आगे मैंने किसी भी तरीके का कोई पीपीटी में टेक्स्ट नहीं डाला है। रीजन बीइंग कि मैं Laxmikanth का टेक्स्ट यहाँ नहीं दिखा सकता दोस्तों, ऑब्वियसली फॉर कॉपीराइट क्लेम्स। तो मेरा काम है आपको समझाना, आपका काम है छठे एडिशन की किताब अपने सामने रख के सामने रखिए। इसलिए मैं हर वीडियो में कहता हूं कि भाई आप लोग छठे एडिशन की किताब को खरीद लो। आपको खरीदने से मुझे कोई पर्सनल फायदा नहीं है, बट ऑब्वियसली बात है, Laxmikanth जी ने किताब लगी, इसके पब्लिशर्स को प्रॉफिट कमाना है, तो मैं यहाँ पे उसको दिखा नहीं सकता, इसलिए बार बार वीडियो में बोलता हूं कि आप किताब खरीद लीजिए। इसको शुरू करते हैं दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा दें। अब अगर बात करें दोस्तों हमारे यहाँ पे Citizenship की, तो जब Citizenship की बात आई तो ऑब्वियसली बात है कि हमारे देश में जितने भी लोग हैं उसमें कुछ तो सिटीजन है और कुछ एलियन है। एलियन मतलब कि वो लोग जो किसी फॉरेन कंट्री के हैं और हमारे देश के नागरिक नहीं हैं। ओके, Citizenship पूरे मेंबर्स होते हैं इंडियन स्टेट के, इंडियन स्टेट की एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शनरी उनके ऊपर अप्लाई होती है। ऑब्वियसली बात है एलियंस भी अगर हमारे देश में तो उनके ऊपर भी अप्लाई होगी, लेकिन aliens are citizens of some other state, they are not citizens of India. India के सिटीजन्स को बहुत सारे सिविल और पॉलिटिकल राइट्स मिलते हैं, एलियंस को भी मिलते हैं, बट एलियन के सिविल और पॉलिटिकल राइट्स सिटीजन से कम होते हैं। ओके, अब जब एलियन की कैटेगरी आती है दोस्तों, तो एलियन में दो कैटेगरी आती है। एक तो हो गया फ्रेंडली एलियन, एक हो गए आपके एनिमी एलियन। तो भाई यूएस से और दुनिया भर से जो यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं, they are basically friendly alien, क्योंकि वो यहाँ पे घूमने आए, घूम फिर के वापस चले गए, अतिथि देवो भव, वो यहाँ पे आते हैं, हम उनका आदर सम्मान करते हैं। अब मान लीजिए किसी कंट्री के साथ जंग छिड़ गई, Pakistan के साथ जंग छिड़ गई, या अभी पे एलएसी पे स्टैंड ऑफ चल रहा है, चाइना के साथ जंग छिड़ गई, टचवुड ऐसा हो ना, मान लीजिए जंग छिड़ जाती है, उस केस में उस देश के नागरिक बन जाएंगे एनिमी एलियन।
अभी के लिए अगर Pakistan का कोई नागरिक India में आता है तो क्या वो एनिमी एलियन होगा? नहीं। Pakistan ऑफिशियली हमारी एनिमी कंट्री नहीं है, वो अलग बात है कि हमारे रिलेशंस बहुत खराब है Pakistan के साथ, ठीक है। तो दो तरीके के एलियंस हो गए दोस्तों। फ्रेंडली एलियंस, ऑब्वियस ही बात है, यहाँ पे बोला गया कि उन कंट्रीज के नागरिक जिनके साथ हमारे फ्रेंडली रिलेशन है, ऑलमोस्ट दुनिया की सारी कंट्रीज के साथ हमारे फ्रेंडली रिलेशन है, सीधे सीधे हम लोग की किसी के साथ लड़ाई नहीं है। जैसे कि अगर आप अमेरिका नॉर्थ कोरिया को देख लो या फिर अमेरिका ईरान को देख लो, इनकी तो सीधे सीधे लड़ाई चलती है, वॉर मतलब वॉर क्या, वर्बल वॉर चलता है, बट India की ऐसे किसी भी कंट्री के साथ कोई बैर नहीं है। अब देखते हैं फ्रेंडली एलियंस कुछ राइट्स एंजॉय करते हैं, इनफैक्ट एनिमी एलियंस भी भाई कुछ राइट्स एंजॉय करते हैं India में। अजमल कसाब आपको याद होगा दोस्तों, अजमल कसाब को आप यहाँ पे बोल सकते हो एक एनिमी एलियन। India में आया, तरतर तरतर गोलियां बरसाने लगा, बाद में पता चला वो Pakistan का है। Basically he was an animal alien. तो क्या उसके पास कोई भी राइट्स नहीं थे? बिल्कुल राइट्स थे दोस्तों। जो प्रॉपर प्रोसीजर था, जिस हिसाब से एक होता है ना कि जुडिशियल प्रोसीजर होता है जिसके थ्रू एक पर्सन को गुजरना होगा उसको सजा देने से पहले, उस पूरे प्रोसीजर के थ्रू वो अजमल कसाब गुजरा था, यानी आर्बिट्रेरी उसको हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी ने नहीं मारा। इसके बावजूद, इस बात के बावजूद कि उसने आके गोलियां बरसा के जाने कितने लोगों को मार दिया India में। तो भाई सबसे ज्यादा राइट सिटीजन्स के पास, उससे कम फ्रेंडली एलियंस और उससे कम एनिमी एलियंस। ओके, अब बात की जाए अगर फ्रेंडली एलियंस की या एनिमी एलियंस की, इनको क्या क्या राइट्स हैं, क्या क्या राइट्स नहीं है, वो मैं आपको धीरे धीरे करके आगे बताऊंगा दोस्तों। सबसे पहले तो समझते हैं कि सिटीजन्स ऑफ India को कौन कौन से राइट्स दिए गए हैं। I hope आपने किताब सामने खोल रखी होगी। तो देखते हैं भाई, यहां पे मैं उन राइट्स की बात करूंगा जो कि सिटीजन्स ऑफ India को मिल रहे हैं बट एलियंस को नहीं मिलेंगे। तो भाई सिटीजन्स ऑफ India को ये राइट है, right against discrimination, right against discrimination. Discrimination नहीं हो सकता इंडियन सिटीजन्स पे on the basis of religion, caste, race, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। ये आर्टिकल 15 ऑफ the Indian Constitution में दे रखा है। इस ऐसा कोई भी तरीके का जो राइट है वो एलियंस को अवेलेबल नहीं है, चाहे फ्रेंडली हो चाहे एनिमी हो। उसके बाद बात करें दोस्तों right to equality of opportunity in the matter of public employment. तो भैया in the matter of public employment India में ये जो अपॉर्चुनिटी है, ये जो राइट है आर्टिकल 16 के अंदर, वो केवल इंडियन सिटीजन्स के लिए है, बाहर के सिटीजन्स के लिए नहीं। ऑब्वियसली दोस्तों कल की डेट में आप अगर रशिया घूमने जाओगे तो क्या रशिया वाले अपनी पुलिस में या फिर उनकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव मशीन नहीं आपको जगह देंगे? ऑब्वियसली नहीं देंगे। उसी तरीके से हम लोग के यहाँ पे भी जो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट है उसमें केवल इंडियन सिटीजन्स के लिए जगह है, बाहर के सिटीजन्स के लिए कोई जगह नहीं है।
फिर भाई right to freedom of speech and expression, assembly, association, movement, residence, profession, ये है आपका आर्टिकल 19। तो आर्टिकल 19 के अंदर के भी जो राइट्स हैं वो सिर्फ आपका किसके लिए, इंडियन सिटीजन्स के लिए। फिर कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स, ये cultural and educational rights article 29, 30, ये भी आपके केवल इंडियन सिटीजन के लिए, बाहर वालों के लिए नहीं। लोकसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में वोट डालने का अधिकार, तो लोकसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में वोट डालने का अधिकार केवल इंडियन सिटीजन्स को। फिर पार्लियामेंट का और स्टेट लेजिस्लेटिव का मेंबर बनने का अधिकार, अच्छा यहाँ पे स्टेट लेजिस्लेचर बोल रहा हूं जिसमें स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल दोनों आता है। पार्लियामेंट बोल रहा हूं जिसमें लोकसभा राज्यसभा दोनों आता है। ऑब्वियसली बात है राज्यसभा के लिए डायरेक्ट लोग वोट नहीं डालते, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए डायरेक्ट लोग उतना वोट नहीं डालते सीधे सीधे, इसलिए यहाँ पे राइट टू वोट का अधिकार for Lok Sabha and state legislative assembly लिखा है और कंटेस्ट करने का अधिकार पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर लिखा है। समझ रहे हैं ना, क्योंकि पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर, चाहे वो काउंसिल हो, चाहे वो लेजिस्लेचर असेंबली हो, चाहे लोकसभा हो, राज्यसभा हो, हमको यह अधिकार है कि हम उसके मेंबर बन सकते हैं। फिर भाई अगर आपको कुछ पर्टिकुलर पोजीशंस पे बैठना है, जैसे कि आपको प्रेसिडेंट बनना है India का, वाइस प्रेसिडेंट बनना है India का, सुप्रीम कोर्ट का जज बनना है, हाई कोर्ट का जज बनना है, किसी स्टेट का गवर्नर बनना है, अटॉर्नी जनरल ऑफ India बनना है, एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट बनना है, इन सब के लिए आपको भारत का नागरिक होना जरूरी है। ओके, अगर बाहर का कोई आदमी यहां पे आया है बिना भारत का नागरिक बने, वो इन सीटों पे नहीं बैठ सकता। ये बात हो गई। आगे देखते हैं दोस्तों, फिर अगर हम India के सिटीजन्स हैं तो हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है। तो भाई अपने झंडे का हम सम्मान करेंगे, हम लोग रेगुलरली टैक्स भरेंगे, हमारी नेशनल एंथम का हम सम्मान करेंगे, अपनी कंट्री को डिफेंड करेंगे जब जरूरत पड़ेगी। ये सब बातें हमारी ड्यूटीज में आती हैं। अच्छा, यूएसए और India के में एक फर्क यहां पे आपको बताना चाहूंगा Citizenship से रिलेटेड। देखिए India में क्या होता है दोस्तों, मान लीजिए आपको प्रेसिडेंट की पोस्ट के लिए या वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट के लिए, सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए Citizenship डिसाइड करनी है। अब एक पर्सन है जो कि India में बॉर्न हुआ, बाई बर्थ उसके पास India की Citizenship है। एक पर्सन ऐसा है जो बच्चा था, सात आठ साल का था, अमेरिका में पैदा हुआ, अमेरिकन Citizenship थी, वो अमेरिका से India आ गया, उसके पेरेंट्स India आ गए, उन्होंने इंडियन Citizenship ले ली। अब वो बच्चा पहले तो अमेरिकी था, पर वो यहाँ पे आके इंडियन बन गया। अब वो धीरे धीरे बड़ा होगा, बड़े होकर मान लीजिए वो काफी काबिल होता है, दिमाग वाला होता है, और वो बोलता है कि मैं प्रेसिडेंट के ऑफिस के लिए कंटेस्ट करना चाहता हूं, तो वो प्रेसिडेंट के ऑफिस के लिए कंटेस्ट कर सकता है। यानी India में एक नेचुरलाइज्ड सिटीजन, एक आगे मैं नेचुरल ये Citizenship बाय नेचुरलाइजेशन क्या होता है ये भी बताऊंगा। तो India में एक नेचुरलाइज्ड सिटीजन आके बड़े-बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिसर्स के लिए कंपीट कर सकता है। वहीं पे दोस्तों मान लीजिए आप या कोई और इंडियन पर्सन या इंडियन लड़की कोई पंद्रह साल की उम्र पे या दस पंद्रह साल की उम्र में मान लीजिए अमेरिका चला गया और अमेरिका जाके Citizenship ले ली अमेरिका की। अब जब वो बड़ा होगा और मान लीजिए बड़ा होकर अगर वो वाइस प्रेसिडेंट या वहां के प्रेसिडेंट की पोस्ट के लिए लड़ना चाहे, डोनाल्ड ट्रंप की सीट पे बैठना चाहे, तो क्या वो लड़ सकता है? नहीं। यूएसए का प्रेसिडेंट बनने के लिए एलिजिबिलिटी है कि आप होने चाहिए यूएसए के citizen by birth. Naturalised citizen is not eligible for the office of president of the United States. Okay, अब हम कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की बात करते हैं। Citizenship ऑफ India की अगर बात की जाए तो इसके कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं आर्टिकल 5 टू आर्टिकल 11 of the Indian constitution. जब हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया, उस समय पे दोस्तों उस संविधान में कोई प्रॉपर एलोबरेट प्रोविजन Citizenship से रिलेटेड नहीं लिखे थे, कोई परमानेंट प्रोविजंस ऐसे नहीं लिखे थे। साफ साफ सी बात थी, Citizenship को लेके काफी लफड़ा चल रहा था। Pakistan से India आ रहे थे लोग, India से लोग Pakistan जा रहे थे, बहुत बवाल हो गया था, लाखों करोड़ों की संख्या में रिफ्यूजीज थे। तो उस समय पे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बस की बात नहीं थी Citizenship पे बहस करना और कुछ भी बात करना। तो इसलिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने क्या बोला कि भैया अभी के लिए आर्टिकल के प्रोविजंस, मतलब Constitution में 5 से 11 में भाई हमने Citizenship का बेसिक वो एक लेआउट बता दिया है, बाद में Citizenship का जो प्रावधान है वो पार्लियामेंट खुद बनाएगी, यानी कि जो सरकार चुन के आएगी सत्ता में वो Citizenship के कानून बनाएगी। अभी के लिए इमीडिएटली इस समय के रिक्वायरमेंट के लिए जो Citizenship के प्रोविजंस हैं वो हम डाल देते हैं। वो क्या प्रोविजंस है वो मैं अभी आपको बताऊंगा। और वहीं आप देखेंगे दोस्तों बाद में जब पहली सत्ता, पहली सरकार चुन के आएगी वो Citizenship एक्ट लागू करेगी, Citizenship एक्ट लेके आएगी। ये Citizenship एक्ट 1955, इस Citizenship एक्ट को टाइम बाय टाइम चेंज किया गया है। ओके, इन चीजों को देखेंगे। अब आप देखो दोस्तों, सबसे पहले आपको यह समझना है 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950 को जब हमारा संविधान लागू हुआ तो चार कैटेगरी ऑफ पर्सन को Citizenship देने की बात कही गई। पहला कैटेगरी ऑफ पर्सन वो थे जो कि India में डोमिसाइल थे। India में डोमिसाइल का मतलब क्या है भाई? आप India में ही पैदा हुए हैं और आपके पास पैदा होने का सर्टिफिकेट है। दूसरा, आप कोई एक पर्सन है जो Pakistan से वापस आए, Pakistan से आए हैं पार्टीशन के बाद या पार्टीशन से पहले। तीसरा, आप India से Pakistan चले गए बट कुछ समय बाद Pakistan से India आ गए, तो first you went to Pakistan and then you return from Pakistan to India, तीसरी कैटेगरी। और चौथी कैटेगरी कि आप एक पीआईओ हैं, persons of Indian origin है, जो कि India से बाहर रहते हैं। ओके, इन चार कैटेगरी के लोगों के लिए Citizenship के प्रोविजंस किए गए हमारे आर्टिकल 5 से 11 में, जिस समय पे हमारे संविधान को लागू किया गया, जो डेट थी 26 जनवरी 1950।
अब देखिए, चार कैटेगरी ऑफ पर्सन मैंने आपको बता दिए। डोमिसाइल, Pakistan से आए हुए, फिर Pakistan चले गए, Pakistan से लौट आए, और फिर पर्सन ऑफ Indian origin. देखिए, पहली अब हम बात करेंगे डोमिसाइल के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये समझते हैं दोस्तों डोमिसाइल होता क्या है। डोमिसाइल मतलब वो जगह जो एक पर्सन अपना प्लेस ऑफ रेजिडेंस समझता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई एक पर्सन है, ठीक है, वो उत्तर प्रदेश में रहता है, उत्तर प्रदेश से किसी और जगह पे गया है, ठीक है, बट वो उत्तर प्रदेश से मान लीजिए मुंबई में आके काम कर रहा है, बट मुंबई में काम करने के बावजूद भी वो बोलेगा डोमिसाइल उसका उत्तर प्रदेश है, चूंकि वो ये इस बात को उम्मीद करता है कि भाई बाद में मुझे उत्तर प्रदेश में ही जाके सेटल होना। वो domicile is basically your place of residence. आप जहां पे रह रहे हैं और जहां पे आप परमानेंटली सेटल होने की सोच रहे हो उसको आप बोलते हो डोमिसाइल। तो पहली कंडीशन ये बोली गई कि अगर आपका डोमिसाइल India का, यानी कि आपका प्लेस ऑफ रेजिडेंस India का है, फर्स्ट पोजीशन में आपका, फर्स्ट कंडीशन में आपका डोमिसाइल India का होना चाहिए, यानी कि आपका प्लेस ऑफ रेजिडेंट India है। और उसके बाद तीन कंडीशंस बताए गए, इन तीनों में से कोई भी एक अगर आप फुलफिल कर देते हैं तो आप India के सिटीजन हो जाएंगे। पहली कंडीशन यह है कि if he was born in India, अगर वो India में पैदा हुआ है तो बॉर्न इन India. ओके दोस्तों, तो मतलब डोमिसाइल है और वो India में पैदा हुआ है तो भाई वो सिटीजन हो जाएगा। दूसरा, डोमिसाइल है और if either of his parents was born in India, यानी कि उसके पास India का डोमिसाइल है, उसके साथ साथ उसका कोई भी पेरेंट या तो माता या पिता India में जन्मा था तो वो India का सिटीजन हो जाएगा। तीसरा, आइदर ऑफ हिज पेरेंट्स, दूसरे में आइदर ऑफ हिज पेरेंट्स है, और if he has been ordinarily resident in India for 5 years immediately before the commencement of the constitution, became a citizen of India. अब देखिए दोस्तों, यहां पे फिर से समझा रहा हूं आपको। पहला, पहला पॉइंट कि वो पर्सन का डोमिसाइल India है, मतलब प्लेस ऑफ रेजिडेंस India है। उसमें तीन कंडीशंस निकल के आती हैं। तीन कंडीशन में पहली कंडीशन तो यह कि उस पर्सन का जन्म ही हुआ हो India में। दूसरी कंडीशन यह है कि उस पर्सन के किसी भी एक पेरेंट का जन्म हुआ हो India में। तीसरी कंडीशन यह होती है कि भाई Constitution के कमेंसमेंट से पहले, यानी 26 जनवरी 1950 से पहले वो पर्सन 5 साल तक लगातार India में रहा हो। यहां पे एक चीज आपको बहुत क्लियर समझ में आ रही कि जो अंग्रेज उस समय India में पोस्टेड थे उनके लिए भी एक ऑप्शन छोड़ा गया कि अगर आप इंग्लैंड वापस ना जाना चाहें, यहां रहना चाहें तो आप रह सकते हैं। क्योंकि वो अपना डोमिसाइल यहां का दिखा रहे थे, उनका प्लेस ऑफ रेसिडेंस तो India ही था। ईस्ट इंडिया कंपनी के बहुत सारे लोग आके काम कर रहे थे, बाद में सीधे क्राउन के लोग आए थे, ईस्ट इंडिया कंपनी तो बाद में उसको इनऑपरेटिव कर दिया गया, बंद कर दिया गया। तो आप समझ गए ना दोस्तों, डोमिसाइल प्लस इन तीन में से कोई भी एक कंडीशन।
तो इस बेसिस पे आप India के सिटीजन बन सकते हैं। दूसरा क्या ऑप्शन रखा गया, माइग्रेशन फ्रॉम Pakistan. एक पर्सन जो India आया है Pakistan से, वो India का सिटीजन बन सकता है if he or either of his parents or any of his grandparents was born in undivided India and also fulfilled any one of the two conditions. मतलब कि एक पर्सन जो कि Pakistan से India में आया है वो India का सिटीजन बन सकता है, जिसकी पहली कंडीशन यह है कि उसके पेरेंट या उसके ग्रैंड पेरेंट, ओके, मतलब पेरेंट में मम्मी पापा दोनों और उसके ग्रैंड पेरेंट्स में दादा दादी दोनों, उनमें से कोई भी अगर एक अनडिवाइडेड India में पैदा हुआ था, या कि India या Pakistan किसी में भी पैदा हुआ था, वो India का सिटीजन बन सकता है, बशर्ते दो कंडीशंस हैं, उन दो में से कोई एक फुलफिल कर दो। दोनों कंडीशंस देखते हैं। पहली कंडीशन ये है, in case he migrated to India before 19 July 1948, he had been ordinarily resident in India since the date of his migration. Okay, फिर से बताता हूं, in case he migrated to India before 19 July 1948, he had been ordinarily resident in India since the date of his migration. यानी कि वो India के अंदर आ गया 19 जुलाई 1948 से पहले। क्या हुआ दोस्तों, 19 जुलाई 1948 को एक परमिट सिस्टम शुरू किया गया। यानी 19 जुलाई 1948 को के बाद जो लोग भी Pakistan से India में आ रहे थे ना, उनको India में घुसने के लिए एक परमिट की जरूरत थी, एक परमिट सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया था। 19 जुलाई 1948 से पहले कोई भी परमिट सिस्टम नहीं था, लोग सीधे ट्रेन में भर भर के आ रहे थे और India में घुस रहे थे। तो इसलिए 19 जुलाई 1948 को एक कट ऑफ डेट रखी गई कि अगर एक पर्सन 19 जुलाई 1948 से पहले India में आ गया है Pakistan से और वो तब से India में रह रहा है और उसके पेरेंट्स या कोई भी ग्रैंड पेरेंट्स India के अनडिवाइडेड India में पैदा हुए थे, India Pakistan में पैदा हुए थे, तो वो बन जाएगा India का सिटीजन। कट ऑफ डेट क्या है, 19 जुलाई 1948। दूसरा क्या है, और in case he migrated to India on or after July 19 1948, he had been registered as a citizen of India. But a person could be registered only if he had been resident in India for 6 months preceding the date of his application for registration. मतलब कि एक पर्सन जो कि 19 जुलाई 1948 के बाद India आया है, तो ऑब्वियसली बात उसको परमिट मिला होगा, उस परमिट के बेसिस पे उसको अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा और उस रजिस्ट्रेशन से पहले उसे यह दिखाना होगा कि मैं कम से कम 6 महीने India में रह चुका हूं। तो परमिट सिस्टम के थ्रू 19 जुलाई 1948 के बाद जो आ रहे थे, 19 जुलाई 1948 के बाद आने के बाद आपको 6 महीने रहना है और 6 महीने के बाद अपने परमिट के साथ भाई ऑफिस में जाना और वहां पे जाके अपनी Citizenship को रजिस्टर कराना है। यह दूसरा ऑप्शन था आफ्टर 19 जुलाई 1948 का। ओके दोस्तों, तो ये दो चीजें हो गई। I hope मैं आपको समझा पा रहा हूं ठीक तरीके से। तीसरे पे आ जाते हैं, तीसरा यह है कि भाई 1 मार्च 1947 के बाद अगर कोई पर्सन India से चला गया Pakistan, बट बाद में उसका Pakistan में मन नहीं लगा या उसको अच्छा नहीं लगा और वो Pakistan से आ गया वापस India में रीसेटल होने के लिए, तो वो एक इंडियन सिटीजन बन सकता है। लेकिन for this he had to be resident in India for 6 months preceding the date of his application for registration. यानी कि 1 मार्च 1947 के बाद कोई पर्सन India में था, वो Pakistan चला गया, माइग्रेशन तो चल ही रहा था, बट Pakistan से वो वापस India आ गया, क्योंकि उसका Pakistan में मन नहीं लगा, उसको India में रहना है, तो वो India का सिटीजन बन सकता है। बट India का सिटीजन बनने के लिए उसको अपना रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा और वापस आने के बाद कम से कम उसको 6 महीने India में रहना पड़ेगा। इसमें एक छोटा सा कैच है, कैच मैं आपको समझाता हूं। कैच यह है कि 1 मार्च 1947 के बाद Pakistan से लौटने के बाद वो जो भी अपना रजिस्ट्रेशन करेगा ना दोस्तों, वो 26 जनवरी 1950 से पहले करेगा। यानी कि यहां पे कट ऑफ डेट दी गई 1 मार्च 1947। 1 मार्च 1947 के बाद वो पर्सन India से Pakistan चला गया, फिर Pakistan से India आ गया। India में आने के बाद वो 6 महीने India में रहा और अपना उसने रजिस्ट्रेशन किया। ये रजिस्ट्रेशन 26 जनवरी 1950 से पहले होना चाहिए, क्योंकि अगर 26 जनवरी 1950 बीत गई तो 26 जनवरी 1950 के बाद प्रोविजंस आ जाएंगे Citizenship एक्ट 1955 के, और 26 जनवरी 1950 के बाद जो भी Citizenship दी जाएगी वो Citizenship एक्ट 1955 के हिसाब से दी जाएगी। फिर आ जाते हैं फाइनली चौथे प्रोविजन पे, जो कि है persons of Indian origin. A person who or any of his parents or grandparents was born in undivided India but who is ordinarily residing outside India shall become an Indian citizen if he has been registered as a citizen of India by diplomatic or consular representative of India in the country of his residence, whether before or after the commencement of the Constitution. क्या बोला गया भैया? एक पर्सन जिसके या तो मां-बाप या उसके ग्रैंड पेरेंट्स अनडिवाइडेड India में पैदा हुए थे, यानी या तो India में पैदा हुआ था या Pakistan में पैदा हुए थे, बट वो उस डिवीजन से पहले ही India के बाहर रह रहा है और बाहर रहने के कई सालों के बाद वो इंडियन सिटीजन बनना चाहता है। अभी सोचिए, ये जो प्रोविजंस है दोस्तों, अभी Citizenship एक्ट 1955 नहीं आया, ये 26 जनवरी 1950 के समय प्रोविजंस डाले गए हैं। मतलब कि पार्टीशन आर्टीशन के टाइम पे भी कुछ लोग होंगे ना, बड़े राजे रजवाड़े रहे होंगे भैया, फॉरेन ऑरेंज रह गए होंगे, नवाब ववाब होंगे। अब वो उनके पेरेंट या उनके ग्रैंड पेरेंट, भाई India हो सकता है उसमें से कुछ लोग India में पैदा हुए, बट हो सकता है कि भाई कुछ ऐसे लोग रहे हों जो आजादी से पहले ही लंदन लंदन में जाके सेटल हो गए हो, इंग्लैंड में रह रहे हो, और इंग्लैंड में रहते हुए उनके वहां पे कुछ बच्चे पैदा हुए, तो वो बच्चे भी इंडियन सिटीजन बन सकते हैं, बशर्ते या तो उनके पेरेंट या उनके ग्रैंड पेरेंट में कोई भी India में पैदा हुआ हो, अनडिवाइडेड India में, यानी India Pakistan किसी में भी पैदा हुआ हो।
वो बन सकते हैं India के सिटीजन। कैसे बन सकते हैं कि जिस कंट्री में भी वो रह रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल लंदन में रह रहे हैं, तो लंदन में कोई ना कोई डिप्लोमेटिक या कंसुलर रिप्रेजेंटेटिव था India का वहां पे, वो उस डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव के पास जाएंगे और उसको बोलेंगे कि भाई मैं भारत का नागरिक बनना चाहता हूं, और अगर वो कंसुलर रिप्रेजेंटेटिव उसको भारत की नागरिकता दे देता है तो भारत का नागरिक बन जाएगा। ओके, तो डिप्लोमेटिक कंसुलर रिप्रेजेंटेटिव किसी और कंट्री में पर्सन ऑफ Indian origin को अगर सीधे सीधे देता है कि आप भारत के नागरिक बन सकते हैं तो बन जाएगा वो, मतलब उसको India आने की जरूरत भी नहीं, वहीं बन जाएगा। और ये प्रावधान हमारे Constitution के लागू होने से पहले भी एक्टिव था और बाद में भी एक्टिव था। ओके, बाद में ऑब्वियसली बात है इसमें हल्के फुल्के चेंजेस Citizenship एक्ट 1955 के थ्रू थोड़े बहुत कर दिए गए। तो ये चार categories थी दोस्तों, आपको समझ में आई होंगी चीजें ठीक से, I hope मैं आपको समझा पा रहा हूं। कुछ और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस थे Citizenship से रिलेटेड दोस्तों, क्या है, मान लीजिए आप सिटीजन हैं India के, और अगर आपने India का सिटीजन होते हुए भी किसी और देश की Citizenship को ले लिया तो फिर आप India के सिटीजन नहीं रहेंगे, यानी कि आपने को आपसे India की Citizenship छीनी जा सकती है। ठीक है, दूसरा, Every person who is or is deemed to be a citizen of India shall continue to be such citizen subject to the provisions of any law made by the parliament. कहने का मतलब यह है कि 26 जनवरी 1950 को जो संविधान आया उसमें Citizenship से रिलेटेड जो भी प्रावधान थे उस प्रावधान के तहत बहुत सारे लोगों को India की Citizenship मिली। बाद में हमारा पार्लियामेंट कुछ लॉ बनाएगी, हमारे पार्लियामेंट ने Citizenship एक्ट बनाया 1955 का। इस लॉ में अगर ऐसा कोई प्रोविजन आता है जिसके चलते कुछ लोगों की Citizenship चली जाती है जिनको ओरिजिनल Constitution में Citizenship मिलेगी, तो वो माना जाएगा। मतलब कि जितने भी Citizenship लॉज उस संविधान में थे जो 26 जनवरी 1950 को प्रोमुलगेट किया गया, वो सारे प्रोविजंस, वो सारे संविधान के provisions are subject to the law made by parliament, और बाद में पार्लियामेंट ने Citizenship एक्ट 1955 बनाया। यानी कि 26 जनवरी 1950 के संविधान में जिसको जिसको भी Citizenship मिली India की, उसकी Citizenship को हटाने का या और लोगों को Citizenship देने का प्रावधान Citizenship एक्ट 1955 से सरकार कर सकती थी। आज की डेट में भी सरकार के पास ये ताकत है कि Citizenship के प्रोविजंस को बदल सकती है। आप देख ही सकते हैं Citizenship अमेंडमेंट एक्ट कितना भयंकर बवाल हुआ है उसके पीछे। और तीसरी बात आते हैं दोस्तों, parliament shall have the power to make any provision with respect to acquisition and termination of citizenship and all other matters related to citizenship. यानी कि ये कहा जा रहा है पार्लियामेंट सर्वे सर्वा है यहाँ पे, यानी पार्लियामेंट के पास ताकत है कि भाई Citizenship से रिलेटेड कोई भी लॉ पार्लियामेंट बना सकती है, किसको Citizenship मिलनी है, किसको Citizenship लेनी है, किसको किस बेसिस पे Citizenship छीनी जाएगी, किसको किस बेसिस पे Citizenship दी जाएगी, इन सब की ताकत पार्लियामेंट के पास है।
ओके, ये तीन प्रोविजंस भी यहां पे बताए गए हैं। अब आगे आता है दोस्तों Citizenship एक्ट 1955। ये भैया जो हमारी पहली सरकार चुन के आई उसने बनाया, इसका बहुत लोगों को इंतजार था। ओके, Citizenship एक्ट को समय समय पे बदला भी गया, इसके अमेंडमेंट को देखेंगे। Citizenship एक्ट आया 2003 का, आगे भी आए हैं, वो सब मैं आपको बाद में बताऊंगा। अभी फिलहाल के लिए देखते हैं Citizenship एक्ट में, Citizenship एक्ट में किस किस तरीके से हम लोग Citizenship को एक्वायर कर सकते हैं India की। तो यहां पे हम बात कर रहे हैं एक्विजिशन ऑफ Citizenship की। पहला जो तरीका है Citizenship को एक्वायर करने का वो है बाय बर्थ। आप बाय बर्थ India की Citizenship ले सकते हैं। ओके, यहां पे क्या दिया गया कि मान लीजिए कोई पर्सन है जो कि India में जन्मा है, या तो 26 जनवरी 1950 को या 26 जनवरी 1950 के बाद, बट उसका जन्म जुलाई 1 1987 से पहले हुआ है। समझिए, 26 जनवरी 1950 के बाद जन्मा है, बट 1 जुलाई 1987 से पहले जन्मा है, तो उसके पेरेंट्स की कोई भी नेशनैलिटी हो वो India का Citizenship हो, सिटीजन होगा बाय बर्थ। समझ गए दोस्तों? यानी कि आप समझिए, कोई टूरिस्ट घूम रहे हैं इंग्लैंड के आके यहां पे India में या अमेरिका के आके India में, वो टूरिस्ट यहां घूमने आए और इस घूमने के दौरान उन टूरिस्ट के कपल का बच्चा हो गया, तो वो बच्चा इंडियन सिटीजन हो जाएगा, इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि उसके पेरेंट India के सिटीजन नहीं है। ये कब तक था प्रावधान? 1 जुलाई 1987 से पहले। अब इस प्रावधान को बाद में बदला गया, 1 जुलाई 1987 के बाद, यानी 1 जुलाई 1987 या उसके बाद, ओके, और किससे पहले? 3 दिसंबर 2004 से पहले, यानी 1 जुलाई 1987 को या उसके बाद अगर कोई बच्चा India में जन्म लेता है तो वो India का सिटीजन तभी होगा जब उस बच्चे का कोई एक पेरेंट उसके जन्म के समय पे India का सिटीजन हो। यानी 1 जुलाई 1987 को या उसके बाद मान लीजिए कोई बच्चा पैदा हुआ, उस बच्चे का नाम है राम, इस राम के दो पेरेंट्स हैं, इसके कोई भी पेरेंट या तो पापा या मम्मी राम के बर्थ के समय पे India का सिटीजन है तो राम ऑटोमेटिकली India का सिटीजन हो जाएगा। ये चीज बोली गई। ओके, फिर 3 दिसंबर 2004 को इसमें एक छोटी सी चीज आई, छोटा सा चेंज आया, बहुत छोटा सा चेंज। 3 दिसंबर 2004 को भी ये राम वाला प्रोविजन चल रहा था। क्या है 3 दिसंबर 2004 को? जो बच्चे 3 दिसंबर 2004 को या उसके बाद पैदा हुए उनको India का सिटीजन माना जाएगा, बशर्ते उन बच्चों के दोनों पेरेंट्स India के सिटीजन हो या फिर उन बच्चों का कोई एक पेरेंट India का सिटीजन हो, लेकिन कोई एक पेरेंट इलीगल माइग्रेंट नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, India Pakistan, India ये ईस्ट Pakistan खत्म हुआ, बांग्लादेश बन गया। बांग्लादेश के बाद बहुत सारे इलीगल माइग्रेंट India में आए। मान लीजिए कोई सलीम करके एक पर्सन India में आया, इस सलीम ने एक इंडियन वुमेन से शादी करी और इनसे बच्चा हुआ। ओके, अब ये सलीम बांग्लादेश से आया है, ये India में नहीं रहता है। ओके दोस्तों, इसने यहाँ की इंडियन वुमेन से शादी की और इनका एक बच्चा हुआ। अब ये इंडियन वुमेन तो India की सिटीजन है, बट सलीम बांग्लादेश से आया है। अगर मान लीजिए बाद में ये प्रूव हो जाता है 3 दिसंबर 2004 के बाद या 3 दिसंबर 2004 को कि ये जो सलीम है इसके पास कोई प्रॉपर वैलिड डॉक्यूमेंट्स नहीं है India के, ये बांग्लादेश से आया है, this means basically he is an illegal migrant, इसका कोई रजिस्ट्रेशन India में नहीं हुआ है। उस केस में इस सलीम और इस वुमेन का जो बच्चा होगा ना, वो बाई बर्थ India का सिटीजन नहीं होगा। यानी ये बोला गया कि 3 दिसंबर 2004 से लेके आगे जो पेरेंट्स है, या तो दोनों पेरेंट्स हो तो आप बन जाओगे सिटीजन, बच्चा बर्थ से बन जाएगा, या कोई एक पेरेंट हो तो बच्चा बर्थ से बन जाएगा। पर अगर दूसरा पेरेंट है तो वो टूरिस्ट हो चलेगा, बट इलीगल माइग्रेंट नहीं होना चाहिए। और इलीगल माइग्रेंट India में सबसे ज्यादा कहां से आते हैं? बांग्लादेश से आते हैं। ओके, अच्छा यहां पे एक और कैच है, जो फॉरेन डिप्लोमेट्स India में पोस्टेड होते हैं, एम्बेसडर वगैरह, या फिर जो एनिमी एलियंस होते हैं India में, उनके जो बच्चे होते हैं वो ऑटोमेटिकली इंडियन सिटीजन नहीं बनेंगे जन्म होने पे। समझ गए? यहां पे मैं वीडियो अपनी खत्म कर रहा हूं दोस्तों। बाई बर्थ तक हमने देखा, इसके बाद by descent, by registration, by naturalisation समझाऊंगा। आई होप आपको समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं, क्योंकि ये जो प्रावधान मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूं थोड़े से ट्रिकी हैं, तो मुझे कमेंट के थ्रू जरूर बताते रहिएगा कि जो कुछ भी मैं समझा रहा हूं वो समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है। Thank you for watching friends. Video पसंद आई हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Good bye.